गोपाल होरा नासिकों के रहने वाले हैं। कृष्ण का एक भक्त किसी भी तरह से इस जीवन में श्री कृष्ण के दर्शन पाने की इच्छा के साथ उन्होंने अपने गुरु से मंत्रोपदेश प्राप्त किया। उन्होंने 26 वर्षों तक भक्ति के साथ अभ्यास किया। उन्हें कृष्ण के दर्शन नहीं हुए। वे जहां भी जाते थे भगवद गीता को अपने साथ ले जाते थे। यह जानते हुए कि शिरडी में एक ब्राह्मण फकीर था, वह भगवद गीता को अपने साथ ले गया। बाबा साईं बाबा के दर्शन करने गए। उसने देखा और रुक गया। क्या साईं एक मुसलमान है? यदि आप भगवद गीता को बाबा के पास ले जाते हैं तो वह शास्त्र, उसे संदेह था कि यह अशुद्ध हो जाएगा। बाबा ने उससे कहा, भले ही तुम एक अशुद्ध भी गिर जाओ, लेकिन गीता अशुद्ध नहीं है। आप जो सोचते हैं वह गलत है। बाबा ने कहा, क्या आप भगवद गीता का पाठ कर सकते हैं? उससे यह पूछा गया। मैं 26 साल से पढ़ रहा हूँ, यादगार भी, होरा ने कहा। बाबा ने भगवद गीता के एक श्लोक का पाठ किया पढ़ने के लिए, वह पढ़ नहीं सका। चिंता मत करो, मैं तुम्हें पढ़ने की शक्ति दूंगा। पढ़ो, बाबा ने कहा। आप बालकृष्ण को देखना चाहते हैं, आपको भगवान कृष्ण के दर्शन मिलेंगे। देखिए, बाबा ने कहा। साईं बाबा की एक मधुर बांसुरी सुना। साईनाथु के बजाय साक्षात भगवान कृष्ण स्वयं प्रकट हुए। मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, होरा ने कहा। घर जाओ और कमल पर पानी की एक बूंद की तरह बनो। भगवान कृष्ण के ध्यान में शामिल हो, बाबा ने कहा। उसे आशीर्वाद दिया गया और विदा किया गया।